दोस्तों, आज की वीडियो एक ऐसे मुद्दे पे होने वाली है जिसका आप ही को नहीं मुझे भी बेसब्री से इंतज़ार है। C1 reward को लेके आप लोग जो है लगातार इंतज़ार में हैं, मैं भी इंतज़ार में हूं, लेकिन कंपनी कुछ ऑफिशियल खास अपडेट नहीं दे रही है। डीपीएन में रजिस्ट्रेशन हुआ, उसके बाद केवाईसी के लिए अभी हमें पेंडिंग रखा हुआ है, यानी कि कहीं ना कहीं बात निकल के आती है कि समय की पुष्टि ज़्यादा ही की जा रही है, तो एक खास अपडेट नहीं निकल के आ रहा है। Crowd1 ने ऐसा दावा किया था कि Crowd1 रिवॉर्ड जो है वो लॉन्ग टर्म प्लान को लेके हैं। चलिए कोई बात नहीं, हम ये भी मान लेते हैं, लेकिन अपनी तरफ से कुछ ऑफिशियल न्यूज़ हमें नहीं शेयर की जा रही है, ये कहीं ना कहीं एक पॉइंट है। दोस्तों स्वागत है आप सभी का। आज की इस वीडियो में कुछ चीज़ें यहाँ पे फैक्ट आप सभी के बताऊंगा और साथ ही साथ आज हम Crowd1 से जवाब मांगेंगे कि किस तरीके से जो है हमें C1 reward दिए जाएंगे, कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, वो भी हम जानेंगे। इवन बात की जाए तो हम एक सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना जवाब मांगेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और आप सभी से रिक्वेस्ट भी करता हूं कि वीडियो को शेयर भी कर देना उन लोगों तक जो लोग यहाँ पे C1 reward के इंतज़ार में हैं। दोस्तों आप सभी को यहाँ पे सबसे पहले मैं एक बात बता देता हूँ कि आप में से कई सारे लोग, कुछ लोग ये समझते हैं कि मैं आप सभी को गुमराह करता हूँ, मैं आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूँ कि मैं आपको वही इन्फॉर्मेशन देता हूँ जो मुझे बैक ऑफिस में मिलती है, जो मुझे लीडर्स की साइड से मिलती है, जो एक सही इन्फॉर्मेशन मैं एनालिसिस करने के बाद समझता हूं कि आप सभी को देनी चाहिए। दोस्तों मेरा उद्देश्य हमेशा से यही रहा है कि मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन से रूबरू कराऊं। आज भी मैं एक ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ आप सभी के साथ आया हूं। लगातार जो है इस तरीके से यहाँ पे कंपनी इन्फॉर्मेशन नहीं दे रही है, हमें यहाँ पे सिर्फ समय मिल रहा है और चीज़ें नहीं मिल रही हैं कि मल्टी वॉलेट कब आएगा। सिर्फ समय का एक्सटेंशन मिल रहा है, अगस्त से नवंबर स्टार्ट होने जा रहा है, लेकिन अभी तक एक्सटेंशन के रूप में भी टाइम नहीं मिल रहा है। आखिरकार कब तक आएगा मल्टी वॉलेट, आखिरकार C1 reward कब मिलेंगे हमें? दोस्तों आप सभी को यहाँ पे बता दूं कि मैं ये बात जानता हूं कि आप भी और इवन मैं भी, हमने बहुत सारे जो है ट्राई किए हैं C1 reward को लेके। हमने आ, अपने सपोर्ट टिकट में क्वेश्चंस पूछे हैं, हमने आ, यहाँ पर अपने आ, मेल के ज़रिए से अपने क्वेश्चंस पूछे हैं, लेकिन बात की जाए तो मेल के माध्यम से भी हमें जो है अपने अपडेट यहाँ पे नहीं मिल रहे हैं। बात की जाए अब C1 reward को लेके कंपनी जो है टाइमली हमें अपडेट नहीं कर रही है। दोस्तों अब जब मेल और सपोर्ट टिकट में भी हमें रिप्लाई नहीं मिल रहा है तो अब समय आ चुका है अपने Rewards का जवाब मांगने का कंपनी से। दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पे किस तरीके से जो है अब हम अपने जवाब के लिए खड़े होंगे। अब ये यूनिटी के लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया था, इससे पहले कंपेनिंग शुरू कर रहे हैं हम हम एक यूनिटी बना रहे हैं, तो उस यूनिटी का समय आ चुका है और अब क्या जो है वो प्रोसेस रहेगा वो सारी चीज़ें मैं आप सभी को बता देता हूँ। दोस्तों मैंने आप सभी को बताया था कि Twitter प्लेटफॉर्म, आप Twitter को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपने अभी तक Twitter को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक करके ही Twitter पे आपने जाना है। मैं Crowd1 को लेके यहाँ पे Tweet कर चुका हूँ। आप अपने तरीके से अपने क्वेश्चन जो है सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर पूछ सकते हैं। Crowd1 को ज़रूर टैग करें। मैंने यहाँ पे अभी Tweet नहीं किया है, मैं आप सभी के साथ में यहाँ पे Tweet कर दूंगा, लेकिन डिस्क्रिप्शन में आपको Tweet का लिंक मिल चुका है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो Tweet हो चुका है यहाँ पर। और साथ ही साथ यहाँ पे Crowd1 ऑफिशियल प्रोफाइल को टैग कर दीजिए, लिखिए we want C1 reward. बस मैं सजेशन दूंगा कि इतना ही लिखिए, we want C1 reward. और इतना लिखने के बाद जो है आप Crowd1 को टैग कर दीजिए, चाहे तो मुझे भी टैग कर सकते हैं। साथ ही साथ मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Tweet को रिट्वीट कर दीजिए और मुझे भी फॉलो कर लीजिए। दोस्तों अब समय आ चुका है अपने C1 reward का टाइम मांगने का कंपनी से। अगर आपको सपोर्ट टिकट और मेल के माध्यम से नहीं पता चल रहा है तो अब फाइनली आप Twitter के ऊपर जो अपने क्वेश्चंस कीजिए कंपनी से। अगर आपका कोई और भी क्वेश्चन है तो आप वहाँ पे कीजिए। आप हक से अपनी चीज़ मांग रहे हैं, आप डेफिनेटली अपना Tweet कीजिए अच्छे से, लेकिन ध्यान दें आप अपने Tweet को इंग्लिश में ही लिखें। Twitter एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है तो वहाँ पे इंग्लिश ही समझी जाएगी। अगर आप हिंदी लैंग्वेज में लिख रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा। दोस्तों इस वीडियो में यही बताने वाला था आप सभी को, और जितने भी लोग मुझसे एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, मैं आपको तभी इन्फॉर्मेशन दे पाऊंगा जब मुझे सही इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मैं आपको कोई भी झूठी इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहता, मैं आपको किसी इन्फॉर्मेशन में गुमराह नहीं करना चाहता, मैं किसी कंपनी की साइड नहीं ले रहा, मैं किसी लीडर की साइड नहीं ले रहा, मैं आप सभी की तरह ही हूँ, मैं सिर्फ आपके जस्टिस के लिए आपके साथ खड़ा हूँ। तो बस इतना ही बताना चाहूँगा। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।